चार अजार नौ से सतर लोग हमाई लाइप पर जुड़ चुके हैं बहुत बहुत थाइंक्यू बहुत बहुत धन्यवार ऐसे आप लोग प्यार बनाये रखो और आईडी फॉलो कर लिए अच्छा ये बताओ आज को ब्लॉग किनने किनने देखो मेरो आज का ब्लॉग किसी ने देखा हम बंडारा खान गएते अभी हम कानपुर में नहीं है आए है अब मेडिया पर धाग छोड़ने वाली सिवानी कुमारी को आज कल कूर नहीं जानता है अपनी भासा से फेमस हुई सिवानी कुमारी आज सब के छक्के छुड़ा रही है और सोशल मीडिया पर इस्टार बनी गूम रही है आज सोचल मीडिया पर सीवानी कुमारी लाखों में खेल रही है उस टाइम एट टाइम ऐसा था जहां पर सीवानी कुमारी के पास कुछ भी नहीं था ना घर था ना कोई भी नहीं था ना कोई साथ देने वाला था मगर आज सीवानी कुमारी के साथ सब कुछ खड़े है क्योंकि सीवानी के पास आज पैसा है जैसे ही वो कोई भी वीडियो अफ्लोड करती है हर एक वीडियो से बहुत पैसा कमाती है और लोगों को इंटर्टेन्मेंट करती है अपने भासा से famous हुई सिवानी कुमारी अपनी गाउं की भासा यूज करती हैं चाहे कोई पसंद करो या ना करो मगर fans ऐसे हैं हमारे उनिया के अंदर एक बात अच्छी है कि कैसी भासा हो लोग उसको support करते हैं अगर सिवानी कुमारी जिस तरीके से अपने मुह से बोलती हैं बहुत ही अच्छी लगती है और जिस तरीके से उनकी भासा है लोगों को बहुत अच्छी लगती है और उनको दिल तक छूजाती है तो दोस्तों आईए आपको दिखाते हैं सिवानी कुमारी का यह लाइप जि प्रिट कर रहे हैं तो जो पर रहे हैं अपने दम पढ़ लिया आ चैसल निन्यावे वालों नहीं हैं अप लोग है सपोर्ट प्यार कर रहे हैं तो भी अपलाई करें अब जाए अब तक हमने अपलाई नहीं करो है और बता पॉंच जार लोग और दोदा चार अजार नौ से सतर लोग हमाई लाइप पर जुड़ चुके हैं बहुत-बहुत थाइंक्यू बहुत-बहुत धन्यवार ऐसे आप लोग प्यार बनाए रखो और आईडी फॉलो कर लिए अच्छ का विलोग किसे ने देखा हम बंडारा खान गएते अभी हम कानपुर में नहीं हैं आए हैं आए हैं गूमन अमाउंट देखो किस चीज का अमाउंट मैंने अभी देखा अच्छा विलोग था इंक्यू शिवानी दिदी कानपुर हो कानपुर अभी नहीं हैं बहुत अच्छा लगा था इंक्यू मेरे गर पर भी घूम जाओ आएंगे अगर तुम न मिलते तो हम जीन पाते किसे अपना कहते कहां दिल लगाते अभी एक अपना रील डाली है वो देखे आओ जाके ये ये मेंदी लगी है इसी की देदी कैसी हैं आप हम ठीक है आप बताओ कैसे हैं हमारे बोल तुमारे बोलने का तरीका बहुत अच्छा लगता है और बताओ ये लाइव एंड हो रही है क्या ? नेट्वर्ट थोड़ा